स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल पर और आज से हम लोग मई का राशिफल देना स्टार्ट कर रहे हैं। मेष से मीन तक का राशिफल मैं आपको दूंगा, एक एक करके सारी वीडियोस आपको अपलोड करके दी जाएंगी। वीडियो को अंत तक देखिएगा और अगर आपको कहीं पे भी कोई चीज़ समझ में नहीं आए तो आप कमेंट करके ज़रूर मेरे को बताइएगा। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को दबाइएगा। साथ साथ शुरुआत हम लोग करेंगे कि कौन-कौन से त्यौहार मई के महीने में पड़ेंगे। तो 7 मई 2021 को वरुथिनी एकादशी रहेगी, 11 मई को वैशाख कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि रहेगी, 14 मई को अक्षय तृतीया रहेगा और 26 मई को वैशाख पूर्णिमा, 22 मई को मोहिनी एकादशी तिथि तथा 24 मई को उपनयन संस्कार का मुहूर्त 14, 13, 16 को रहने वाला है। वहीं अगर आप गृह प्रवेश करने की सोच रहे हैं तो 7 मई, 8 मई, 12, 21 मई को आप नवीन गृह प्रवेश यहाँ पर कर सकते हैं। वहीं अगर आप व्यापार शुरू करने की सोच रहे हैं तो 14, 21, 26, 30 मई को आपके लिए ये बहुत अच्छा मुहूर्त यहाँ पर रहेगा, जिसमें आप अपना कोई भी कार्य यहाँ पर स्थापित कर सकते हैं। तो वीडियो अंत तक देखिएगा क्योंकि हर वीडियो में आपको कुछ ना कुछ नया आपको देखने को मिलेगा। सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि ग्रहों की क्या स्थिति इस समय चल रही है। तो अगर हम केतु की ट्रांजिट की बात करें तो केतु चल रहे हैं वृश्चिक राशि के अंदर, वहीं राहु चल रहे हैं वृषभ राशि के अंदर और शनि जो है वो कैप्रिकॉन के अंदर हैं और वहीं पर वीनस की जो स्थिति है वो शुरुआती 4 मई 2021 को वृषभ राशि में जाएंगे और 28 मई को वो जेमिनी में जाते हुए यानी कि आपको दिखाई देंगे और ये वहाँ पर ये 22 जून तक वहाँ पर रहेंगे। वहीं जुपिटर जो है वो कैप्रिकॉन में है और साथ-साथ मरकरी की जो स्थिति है यानी कि बुध की जो स्थिति है वो जो है वो अभी ट्रांजिट करेंगे वृषभ राशि के अंदर 1 मई 2021 को। उसके बाद वो जेमिनी में जाएंगे 26 मई 2021 को। तो बहुत सारे उथल-पुथल जो है वो अगले महीने आपको देखने को मिल रही है। वहीं मार्स जो है वो अभी जेमिनी में चल रहे हैं, 14 अप्रैल से 2 जून तक वहीं रहेंगे और 2 जून को वो कैंसर में जो है वो ट्रांजिट कर जाएंगे। वहीं सन जो है वो अभी चल रहे हैं एरीस में, 13 अप्रैल को वहाँ पर आए थे और उसके बाद वो 14 मई 2021 को टॉरस में चले जाएंगे और 15 जून तक वहीं पर रहेंगे। तो ये हमारे ग्रह गोचर की स्थिति आपने देखी। तो दोस्तों बात करते हैं तुला राशि की कि तुला राशि वालों का मई का महीना कैसा जाने वाला है। देखिए कुल, कुल मिलाकर मई का महीना आपके लिए ठीक-ठाक जाने वाला है। कोई नई खुशखबरी आपको मिल सकती है, बच्चों का अच्छे नंबरों से पास होना, नई नौकरी का लगना, घर में धार्मिक कुछ आयोजन होना, जिससे मन काफ़ी हद तक आपका घर में लगा रहेगा। यहाँ पर आपके जो घर के बुजुर्ग हैं उनकी तरफ आपको विशेष ध्यान देने की आवश्यकता रहेगी, क्योंकि खास तौर से अगर घर में दादा-दादी हैं तो उनके स्वास्थ्य से रिलेटेड कुछ चिंताएं आपको सता सकती हैं। हालांकि कोई अगर उन्हें पहले से प्रॉब्लम चल रही है तो यहाँ पर आपको बहुत ही ध्यानपूर्वक देखने की आवश्यकता रहेगी, क्योंकि वो समस्याएं थोड़ी सी बढ़ रही हैं। वहीं अगर हम आपके व्यापार को देखें तो यहाँ पर व्यापार में कोई प्रॉब्लम दिखाई नहीं देती है, वो सुचारू रूप से वैसे ही चलता रहेगा और आपकी बचत यहाँ पर होती हुई दिखाई देगी। लेकिन आपको थोड़े से खर्चों पर यहाँ पर कंट्रोल करने की आवश्यकता है, क्योंकि परिवार के जो खर्चे हैं वो थोड़े से बढ़ेंगे। इस समय आमोद प्रमोद के लिए यानी कि एंजॉयमेंट के लिए आप कुछ खर्चे यहाँ पर करते हुए दिखाई देंगे। लाभ आपको यहाँ पर होते रहेंगे। यहाँ पर शेयर मार्केट में वैसे तो अभी थोड़ा सा आपको सजग होकर चलने की आवश्यकता है, लेकिन शेयर मार्केट का अप एंड डाउन थोड़ा सा यहाँ पर आपको परेशान तो ज़रूर करेगा, लेकिन कुल मिलाकर आपका बहुत बड़ा नुकसान यहाँ पर नहीं होगा। जो सरकारी नौकरियों में है उनको बहुत ज़्यादा ध्यान देने की आवश्यकता है, क्योंकि कोरोना का काल चल रहा है जिससे गतिविधियाँ तेज़ हो रही हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटियाँ बढ़ रही हैं। आपको ऑफलाइन के साथ साथ ऑफ ऑनलाइन काम भी करना पड़ रहा है और यही कुछ हाल आपके प्राइवेट नौकरी वालों का भी है। तो यहाँ पर अगर आप नौकरी चेंज करने की सोच रहे हैं तो मैं ये कहूँगा कि नौकरी को कुछ समय के लिए टाल दें। अभी जिस नौकरी के साथ हैं उसी के साथ लगे रहें, वो अच्छा रहेगा। ये प्राइवेट वालों के लिए था। सरकारी नौकरी वालों के लिए ये है कि अभी प्रमोशन और जो इंक्रीमेंट है उसे तो भूल ही जाइए, क्योंकि उसमें कुछ खास मुझे होता हुआ दिखाई यहाँ पर नहीं दे रहा है। आ, जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं उनके लिए कार्य क्षेत्र में सफलता प्राप्त होगी। जो लोग एमबीए करके चुके हैं आ, या जर्नलिज्म करके चुके हैं उनके लिए काफ़ी अच्छा ही समय रहने वाला है। हालांकि जो बच्चे अभी स्कूल में हैं उनके ऊपर पढ़ाई में मन जो है उतना नहीं लग रहा उनका, क्योंकि घर में पढ़ाई उनकी हो नहीं पा रही है। इससे तनाव की स्थिति बन रही है। ज़्यादा तनाव लेंगे तो परीक्षा में भी उसका असर आपको देखने को मिल सकता है। इसलिए तनाव को ना लें ज़्यादा तो बेहतर है। अपने आप को थोड़ा सा एंजॉयमेंट में रखिए, बहुत ज़्यादा पढ़ाई जो है करिए, लेकिन पढ़ाई भी के साथ साथ रेस्ट भी आपको लेना ज़रूरी है। यहाँ पर जो लोग अपनी ग्रेजुएशन में आगे बढ़ना चाह रहे थे या कुछ नया कुछ करना चाह रहे थे, तो यहाँ पर उन्हें एक अच्छे तरीके से मार्गदर्शन की आवश्यकता है। किसी बड़े व्यक्ति की मार्गदर्शन ले लें तो बेहतर रहे रहेगा। आपको सोच समझकर ही आगे बढ़ने की आवश्यकता यहाँ पर दिखाई देती है। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। अगर हम आपके प्रेम के जीवन की बात करें तो जीवन साथी का जो स्वास्थ्य है उसमें थोड़ी सी समस्याएं यहाँ पर मुझे दिखाई दे रही हैं। उनका विशेष ध्यान रखने की आपको आवश्यकता रहेगी। आपको चाहिए कि आप थोड़ा सा समय उनको दें और समय के साथ साथ अपने रिलेशन को मजबूत करें। यहाँ पर जितना हो सके उनका ध्यान थोड़ा-सा बीमारी की तरफ से हटाकर थोड़ा-सा जैसे मूवी दिखा दी, अब बाहर तो आप जा नहीं सकते, घर में ही ओ टी टीज़ वगैरह वगैरह पे आपने दिखा दिया, या आ, कोई म्यूज़िक, लाइट म्यूज़िक, मतलब ये है कि उनको लाइट महसूस आपको कराना है इस महीने, उससे आपकी स्थिति काफ़ी हद तक बेहतर रहेगी। जो लोग अभी शादी योग्य हैं उन्हें अभी प्रतीक्षा करनी पड़ सकती है और निराशा हाथ लग सकती है। कुछ खास यहाँ पर योग बनते हुए दिखाई मुझे नहीं दे रहे हैं।
वहीं अगर हम स्वास्थ्य के जीवन के बारे में बात करें तो यहाँ पर आपकी मेंटल स्ट्रेस तो पड़ेगी, गर्मी बढ़ रही है तो यहाँ पर ठंडी चीज़ों का सेवन करें, चाय कम पिएँ, क्योंकि घर में एक तो स्वास्थ्य की समस्याएँ जो बड़े बुजुर्गों के साथ आएगी उसकी वजह से मेंटल स्ट्रेस थोड़ा सा रहेगा आपको, लेकिन आपको अपने आप को भी तरोताज़ा यहाँ पर रखना है। गर्मी बढ़ रही है और गर्मी के बढ़ने की वजह से आपको दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। बच्चे बाहर ना खेलें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। दोपहर का भोजन बाहर ना करें, घर का सधा हुआ भोजन खाएं, जितना हो सके <clears throat> अपने अनुसार खाएं और रात को एक रोटी कम खाएं, जिससे आपका पेट बिल्कुल सही रहे, क्योंकि यहाँ पर पेट से संबंधित कुछ समस्याएं मुझे दिखाई देती हैं। <clears throat> आगे बढ़ने से पहले आपसे ये कहूँगा कि सैनिटाइजिंग और मास्क का भी इस्तेमाल करें, क्योंकि कोरोना की हालचाल आपको पता ही है कि क्या चल रहे हैं और हमें बिल्कुल भी यहाँ पर आ, एक तरीके से शांत नहीं होना है, अपने आप को सजग रखना है और जितना हो सके घर में रहें और ज़रूरी होने कोई ज़रूरी काम आपको आ रहा है तभी आप बाहर जाएं। अगर तुला राशि वालों का ये मई का महीना देखूं तो काफ़ी हद तक ठीक ठीक कहूँगा, बहुत अच्छा भी नहीं और बहुत बुरा भी नहीं, लेकिन हाँ, संतान की तरफ से थोड़ा सा आपको चिंता रहेगी उनके कैरियर को लेके, और नौकरी पेशा वालों को अपनी सरकार अपनी नौकरी में ज़्यादा एक्सपेरिमेंट करने की ज़रूरत नहीं है। हालांकि ओवरऑल घर का वातावरण ठीक रहेगा और उसका सपोर्ट भी आपको प्राप्त होता रहेगा। अगली राशि होगी वृश्चिक राशि, जिसको मैं अगली वीडियो में आपको बताऊंगा। तब तक आप यूं ही मेरे साथ बने रहें।